दोस्तों ये है शर्मा जी और शर्मा जी अपने ऑनलाइन क्लासेस देने के लिए अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं और साथ में चाहते हैं कि इनका mouse भी highlight हो कुछ इस तरह से, और जो भी ऑप्शन ये बताएं वो ऑप्शन साफ-साफ नज़र आए कि ये अपने स्क्रीन पे क्या दिखाना चाह रहे हैं। इन्होंने कई सारे सॉफ्टवेयर ट्राई किए हैं लेकिन इनका काम नहीं बना है। सॉफ्टवेयर या तो पेड होते हैं या तो फ्री होते हैं, तो जो काम नहीं करते हैं। तो चिंता मत कीजिए, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सब फ्री और एक आसान तरीका जिससे आप बड़े आसानी के साथ में अपने mouse का जो cursor है उसको highlight कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने computer screen पर।
देखिए, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में जो mouse का cursor है उसको ग्राफिक तरीके से बनाया जाता है, यानी ये भी सिंपल एक इमेज है और अगर आपने ये समझ लिया तो आप mouse के cursor को बड़े आसानी से चेंज कर सकते हैं। वैसे विंडोज़ में mouse का cursor चेंज करना बहुत आसान है। आपको सर्च बार में जाना है, यहाँ पे टाइप करना है mouse सेटिंग और आपको ऊपर mouse settings दिखाई दे जाएगा। इसको click करके आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको एडिशनल mouse ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर click करना है। यहाँ पे आपको mouse की प्रॉपर्टीज़ दिख जाएंगी, pointer पे आपको जाना है और यहाँ पर आपको विंडोज़ की तरफ से दिए गए सारे पॉइंटर्स दिख जाएंगे। अब हमें जो cursor चेंज करना है वो ये वाला है जो हमेशा हमें दिखाई देता है। उसके अलावा और भी ढेर सारे cursors यहाँ पे दिए गए होते हैं और वो अलग-अलग काम जब आप विंडो में करते हैं तब दिखाई देते हैं। जैसे हेल्प सेक्शन पे जाने के लिए ये दिखाई देता है, वर्किंग बैकग्राउंड में जब कोई काम होता है, कोई सॉफ्टवेयर प्रोसेस कर रहा होता है तो ये दिखाई देता है। अगर आपका सिस्टम बिजी रहता है तो ये cursor आपको दिखाई देता है। इसके अलावा यहाँ पे और भी ढेर सारे cursor दिए गए हैं जिन्हें आप बड़े आसानी के साथ में चेंज कर सकते हैं। चेंज करने का तरीका बहुत सिंपल है। ड्रॉप डाउन मेन्यू में से कोई भी एक cursor आप सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से अप्लाई कर दीजिए, तो देखिए वही cursor चेंज हो जाएगा। जैसे अभी मेरा cursor चेंज हो गया। अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि cursor को highlight कैसे करते हैं। तो सिंपल आप यहाँ पे ये समझ जाएं कि ये जो फाइल अभी आपको cursor के तौर पे दिख रही है ये ग्राफिक है और हमें इसकी जगह बस दूसरी फाइल को अपलोड करना है और हमारा cursor चेंज हो जाएगा। तो आपको फाइल वो मिलेगी कहाँ से, आप cursor की फाइल को कहाँ से डाउनलोड करेंगे? सो इसके लिए सिंपल आप जाएंगे एक वेबसाइट पे जिसका नाम है R W dash designer dot com, तो और यहाँ पे आपको मिल जाएगा highlight सेट cursor. इस फाइल का जो साइज़ है मुश्किल से 6.2 के बी का है, यानी बहुत ही कम साइज़ की ये फाइल है और यहाँ पे आपको अलग-अलग तरह के cursor highlight करने के लिए मिल जाएंगे। इसमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ये फाइल डाउनलोड करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये फाइल के cursors हम अप्लाई करते हैं अपने कंप्यूटर में। सो यहाँ से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इसे डाउनलोड करेंगे सो यहाँ पे आपको एक जिप फाइल मिलेगी। इसको अनजिप करने के लिए आपको राइट click करना है और यहाँ से एक्स्ट्रा टू हाईलाइटेड वन जो फोल्डर है वहाँ पे जाके इसको ओपन कर ले। तो फोल्डर भी देखिए यहीं पे बन जाएगा। इसको डबल click करके ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आपको वो सारे cursor दिखाई दे जाएंगे जो अभी हमने डाउनलोड किए हैं। ये सारे cursor highlight वाले हैं, जो भी color आपको सेलेक्ट करना है वो आप कर लीजिएगा।
अब यहाँ पे एक चीज़ हमें समझनी है कि ये जो ग्राफिक फाइलें हैं इनको हमें अपने cursor वाली जो मेन फाइल है उससे रिप्लेस करना है। इसकी लोकेशन आप देख लीजिएगा कहाँ पर है। ये जो मेरी लोकेशन है वो है मेरे डॉक्यूमेंट में डाउनलोड वाले फोल्डर में। तो मैं इसे मिनिमाइज़ कर देता हूँ, इसको भी मिनिमाइज़ कर देता हूँ। सो यहाँ पे जो मैग्नीफाइड वाला सेट है हमने सेलेक्ट कर रखा है। कस्टमाइज में जाके नॉर्मल सेलेक्ट वाला जो ऑप्शन है इस cursor को हम चेंज करने वाले हैं, तो इसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसमें एक चीज़ और भी है कि जिस cursor को आप सेलेक्ट करेंगे केवल वही चेंज होगा, बाकी सारे चेंज नहीं होंगे। सो यहाँ पे आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको ब्राउज़ करना है। ब्राउज़ करने के बाद आपको कहाँ जाना है, अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में, जहाँ पे हमने अभी cursor वाली फाइल्स डाउनलोड करी है। तो मैं अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में जाता हूँ। हाईलाइटेड cursor वाला फोल्डर मुझे मिल चुका है, इसको मुझे ओपन करना है और यहाँ वो सारे cursor मुझे दिखाई दे रहे हैं। अब जो भी cursor आपको लेना है उसको सेलेक्ट करिए, ओपन करिए। यहाँ पे आप देखिए तुरंत से वो cursor आपको दिखने लग जाएगा। इसके बाद जैसे आप अप्लाई करेंगे तो जो cursor highlight हुआ है वो आपके स्क्रीन पर आपको दिखने लग जाएगा। सो, इस तरह से आप cursor को highlight कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, बिना किसी सॉफ्टवेयर के। शर्मा जी की ये समस्या भी है कि भाई दोबारा से मेरा जो जैसा था वैसा कर दो, मुझे नहीं पता, मुझे ये रेड वाला नहीं चाहिए या ग्रीन वाला नहीं चाहिए। तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, आपको दोबारा से यहाँ पे जाना है, इसको नन पे click कर देना है और यहाँ से अप्लाई कर देना है। तो जैसा cursor आपका था वैसा चेंज हो जाएगा। दोस्तों अब आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं हमारे साथ। आपको जाना है हमारे वेबसाइट pro computer course dot com पर और यहाँ पर आपको कोर्स वाले टैब पे click करना है। यहाँ पर आपको मिलेंगे data entry, M S office, M S Word, M S Excel, power point और टैली जैसे कोर्सेज, जिन्हें आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन और कंप्यूटर से कर सकते हैं। इन कोर्सेज में आपको पावरफुल वीडियो tutorial मिलने वाले हैं, लाइफ टाइम की एक्सेस मिलने वाली है, लाइफ टाइम का अपडेट मिलने वाला है और साथ में जिन वीडियोज़ के साथ में ज़रूरी है उनके साथ में हमने प्रैक्टिस फाइल भी दी है। कोर्स कंप्लीट करने के बाद में आपको कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी यहाँ पे दिया जाएगा। तो जल्दी से लॉगिन कीजिए pro computer course dot com पर।